दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे समसामयिक घटना चक्र द्वारा प्रकाशित GS दृष्टि भारतीय इतिहास के अंतर्गत प्राचीन इतिहास का प्रथम भाग, जिसमें आप इतिहास का सामान्य परिचय, इतिहास का विभाजन, ताम्रपाषाणिक संस्कृति और सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित सभी परीक्षोपयोगी प्रश्नों को पढ़ेंगे। दोस्तों ये वीडियो किसी एक परीक्षा के लिए नहीं बल्कि सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है और इसमें विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों और आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण तथ्यों का सटीक संकलन किया गया है ताकि आपसे कोई भी प्रश्न छूटने न पाए। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, समसामयिक घटना चक्र GS दृष्टि प्राचीन इतिहास का भाग एक। दोस्तों इस वीडियो में सबसे पहले हम इतिहास के सामान्य परिचय में इतिहास के विभाजन के बारे में देखेंगे। देखिए इतिहास को अध्ययन की सुविधा के आधार पर दोस्तों तीन भागों में विभाजित किया जाता है, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। तो प्रागैतिहासिक काल की विशेषता क्या रही? दोस्तों प्रागैतिहासिक काल जो रहा इसको पाषाणकालीन सभ्यता कहा जाता है और इसमें लिखित साक्ष्यों का अभाव है और केवल पुरातात्विक साक्ष्य ही उपलब्ध हैं। दोस्तों आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत हमारी सिंधु घाटी सभ्यता आती है। इसमें लिखित साक्ष्य उपलब्ध तो हैं लेकिन इन्हें पढ़ा नहीं जा सका है। और दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पर भी पुरातात्विक साक्ष्यों पर निर्भरता है आद्य ऐतिहासिक काल को जानने के लिए। और ऐतिहासिक काल जो हमारा है ये लगभग छठी शताब्दी ईसा पूर्व से शुरू होता है और इसमें लिखित साक्ष्यों की प्रचुरता है जो कि पठित यानी पढ़ने योग्य हैं और पढ़े गए हैं और इसमें पुरातात्विक साक्ष्य भी उपलब्ध हैं। तो आपने इतिहास के सामान्य परिचय के अंतर्गत प्राक ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल के बारे में जाना कि किसमें साक्ष्यों का अभाव है और किसमें केवल पुरातात्विक साक्ष्य उपलब्ध हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों, देखिए पाषाण काल का विभाजन अध्ययन सुविधा की दृष्टि से किस प्रकार किया गया है। तो दोस्तों जो पाषाण काल है इसका तीन भागों में विभाजन किया गया है। एक तो पूरा पाषाण काल, दूसरा मध्य पाषाण काल और तीसरा नव पाषाण काल। तो देखिए पूरा पाषाण काल में दोस्तों, पूरा पाषाण काल में जो विभाजन का आधार रहा है वो क्या था? तो पूरा पाषाण काल में जो व्यक्ति था वो शिकारी और खाद्य संग्राहक के रूप में था, यानी वो पशु पक्षियों का शिकार करता था और भोजन का संग्रह करता था। और पूरा पाषाण काल दोस्तों इसमें व्यक्ति को पशुपालन, कृषि और अग्नि यानी आग के ज्ञान का अभाव था। और इस काल से संबंधित प्रथम हस्तकुठार अठारह सौ तिरसठ में पल्लवरम मद्रास में रॉबर्ट ब्रूस फूटे को प्राप्त हुआ था।
दोस्तों पूरा पाषाण काल को पूर्व पाषाण काल, मध्य पुरा पाषाण काल और उच्च पुरा पाषाण काल में विभाजित किया जाता है। दोस्तों पूरा पाषाण काल के अंतर्गत जो पूर्व पाषाण काल था, पूर्व पूरा पाषाण काल, इसमें क्रोड उपकरण विशेषताएं थी जिसमें हस्तकुठार, खंडक और विदारणी मिले हैं। मध्य पुरा पाषाण काल में फलक उपकरण हैं जो कि क्वार्ट्जराइट पत्थर से निर्मित हैं और उच्च पुरा पाषाण काल में तक्षणी और खुरचनी जो है प्रमुख उपकरणों में मिलते हैं। अब आइए देखते हैं मध्य पाषाण काल। तो दोस्तों मध्य पाषाण काल में भी व्यक्ति जो है शिकारी और खाद्य संग्राहक के रूप में था और मध्य पाषाण काल से संबंधित दोस्तों पशुपालन के जो साक्ष्य हैं वो आदमगढ़ मध्य प्रदेश और बागोर राजस्थान से मिलते हैं। तो देखिए मध्य पाषाण काल में दोस्तों पशुपालन की शुरुआत हो चुकी थी और मध्य पाषाण काल में पशुपालन के साक्ष्य दो जगहों से मिलते हैं, आदमगढ़ मध्य प्रदेश और बागोर राजस्थान से। और दोस्तों मध्य पाषाण काल में अस्थि निर्मित उपकरण भी मिले हैं सराय नाहर राय और महदहा से। नौ पाषाण काल के बारे में आइए जानते हैं दोस्तों। तो नौ पाषाण काल में जो है इसमें सबसे पहले खाद्यान्नों का उत्पादन प्रारंभ हुआ और आग का प्रयोग जो था ये नौ पाषाण काल की महत्वपूर्ण उपलब्धि थी, जो कि पूरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल में उपलब्ध नहीं था। दोस्तों देखिए नौ पाषाण काल में खाद्यान्नों का सर्वप्रथम उत्पादन हुआ। देखिए लहुरा देव, दोस्तों वर्तमान में लहुरा देव संत कबीर नगर में उत्तर प्रदेश में स्थित है, यानी भारत में, और लहुरा देव से चावल के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं और मेहरगढ़ पाकिस्तान से दोस्तों गेहूं के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। गुफ कराल जो कि भारत में है, यहाँ से कृषि और पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। दोस्तों देखा जाए तो बुर्जहोम से यहाँ पर मानव कंकाल और कुत्ते का कंकाल मिला है और बुर्जहोम जो है यहाँ से गर्त आवास यानी गड्ढे के आवासों के साक्ष्य भी मिले हैं। और इसके अलावा संगन कल्लू, पिकली हल और उतनूर से राख के टीले प्राप्त हुए हैं और ये सभी स्थल लहुरादेव, मेहरगढ़, गुफकराल, बुर्जहोम, संगन कल्लू, पिकली हल और उतनूर ये नौ पाषाणकालीन स्थल हैं। तो दोस्तों खाद्यान्नों का यानी कृषि और पशुपालन का प्रारंभ और आग का प्रयोग महत्वपूर्ण उपलब्धि थी नौ पाषाण काल की। अब आइए देखते हैं परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। देखिए दमदमा, दोस्तों दमदमा से एक ही कब्र में तीन मानव कंकाल के साक्ष्य मिले हैं और आदमगढ़ से मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में पशुपालन के साक्ष्य मिले हैं। मेहरगढ़ बहुत ही महत्वपूर्ण है। मेहरगढ़ में प्राचीनतम अस्थायी जीवन का प्रमाण मिला है और पाषाण संस्कृति से लेकर सिंधु घाटी सभ्यता तक के अवशेष मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं। हथनौरा, दोस्तों भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य हथनौरा से मिला है, जो कि नर्मदापुरम और होशंगाबाद मध्य प्रदेश में स्थित है। इसके अलावा एक प्रश्न आता है, प्रागैतिहासिक चित्रकला यानी प्रागैतिहासिक शैल चित्रकारी के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? तो ये भीमबेटका से। और दोस्तों बुर्जहोम की खोज पूछा जाता है, जहां से गर्तावास के साक्ष्य मिले हैं, इसकी खोज किसने की थी? तो डी टेरा और पीटरसन के द्वारा। और मध्य पाषाण काल दोस्तों भारत में अस्थि पंजर का सर्वप्रथम साक्ष्य मध्य पाषाण काल में मिलता है। तो इन तथ्यों को जो है परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, तो इसलिए इनको तैयार कर लीजिएगा। आइए देखते हैं कुछ अन्य प्रश्न। हड्डी निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ये लोहंदा नाला क्षेत्र बेलन घाटी से। बृहद पाषाण स्मारक की पहचान कहाँ क्या की गई है? तो दोस्तों ये मृतकों को दफनाने के स्थान से बृहद पाषाण स्मारक की पहचान की गई है। राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये भोपाल में है। और गैरिक मृदभांड पात्र का नामकरण कहाँ पर हुआ था? तो ये हस्तिनापुर में हुआ था। आइए देखते हैं परीक्षाओं की दृष्टि से भारतीय पुरातत्व से संबंधित कुछ तथ्यों को। 1861 ईस्वी दोस्तों भारतीय पुरातत्व के जनक अलेक्जेंडर कनिंघम भारत में सर्वप्रथम पुरातत्व सर्वेक्षक नियुक्त हुए थे 1861 में। और भारत में पाषाणकालीन सभ्यता का अनुसंधान 1863 से प्रारंभ हुआ था। 1871 ईस्वी में दोस्तों पुरातत्व सर्वेक्षण सरकार के एक विभाग के रूप में गठित हुआ और 1901 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के समय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग को केंद्रीकृत करके भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का नाम दिया गया और जॉन मार्शल को इसका प्रथम महानिदेशक बनाया गया। तो ये वर्ष था 1901 ईस्वी में। दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं कि मध्य पाषाणकालीन मानव पेट भरने के लिए मछली का भी शिकार करते थे और मध्य पाषाण काल के विशिष्ट औजार जो हैं ये सूक्ष्म पाषाण औजार जो थे, माइक्रो औजार जो है ये मध्य पाषाण काल के विशिष्ट औजार थे। अब आइए देखते हैं इतिहास के बारे में। दोस्तों इतिहास को समझने के लिए प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल में विभाजन करके देखा जाता है और उपरोक्त काल विभाजन लिखित साक्ष्यों की उपलब्धता और अनुपलब्धता पर आधारित है। प्रागैतिहासिक काल में लिखित साक्ष्य नहीं उपलब्ध हैं, आद्य ऐतिहासिक काल में लिखित साक्ष्य उपलब्ध है लेकिन पढ़े नहीं जा सके हैं, और जो हमारा ऐतिहासिक काल है ये छठी शताब्दी ईसा पूर्व से शुरुआत होता है, इसमें लिखित साक्ष्य पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं।
दोस्तों, मध्य पुरा पाषाण काल को फलक संस्कृति भी कहा जाता है, ऐसा क्यों है? तो फलकों की अधिकता के कारण मध्य पुरा पाषाण काल को फलक संस्कृति भी कहा जाता है। एक प्रश्न आता है कि चौदह मानव कंकाल कहाँ से प्राप्त हुए हैं? लंघनाज गुजरात से। और भारत में मध्य पाषाण काल के विषय में सर्वप्रथम जानकारी प्राप्त हुई थी तो अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ ईस्वी में। और देखिए एक प्रश्न है, भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाले स्थल लहुरा देव से प्राप्त चावल का समय निर्धारित किया गया है कब का? तो ये 9000 ईसा पूर्व से 7000 ईसा पूर्व का समय जो है निर्धारित किया गया है भारतीय उपमहाद्वीप के प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाले स्थल लहुरा देव से प्राप्त चावल का जो है समय। अगला प्रश्न है, भारतीय उपमहाद्वीप में 7000 ईसा पूर्व के लगभग गेहूं का साक्ष्य कहाँ से मिला है? मेहरगढ़ से। और लहुरा देव के बाद चावल के साक्ष्य वाला दूसरा प्राचीन भारतीय नवपाषाणिक स्थल क्या है? तो ये है कोल्डीहवा, जहां से चावल की भूसी प्राप्त हुई है। मक्का का प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो मैक्सिको से। और गुफ कराल का अर्थ क्या होता है? दोस्तों ये कुलाल यानी कुम्हार की गुहा जो है ये गुफ कराल का अर्थ होता है। दोस्तों भारतीय उपमहाद्वीप से संबंधित जो तथ्य हैं कृषि से संबंधित, देखिए लहुरा देव ये संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश भारत में स्थित है। यहाँ से कृषि यानी चावल के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं और इसका समय 9000 ईसा पूर्व से 7000 ईसा पूर्व के मध्य निर्धारित किया गया है। भारतीय उपमहाद्वीप का दूसरा महत्वपूर्ण स्थल है मेहरगढ़, जो वर्तमान में पाकिस्तान में है और यहाँ से गेहूं के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं जिसका समयकाल 7000 ईसा पूर्व निर्धारित किया गया है। तो एक प्रकार से देखा जाए चावल का या कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य वाला स्थल लहुरा देव है। आइए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखिए ताम्रपाषाणिक संस्कृति के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्यों को। दोस्तों ताम्रपाषाणिक संस्कृति, तो इसमें एक तथ्य सबसे पहले आता है कि मानव द्वारा प्रयुक्त प्रथम धातु कौन सा था? तो ये था तांबा। दोस्तों तांबा मानव द्वारा प्रयुक्त प्रथम धातु था। यहाँ पर देखिए ताम्रपाषाणिक का मतलब कि ऐसे समय में तांबे और पत्थर के प्रयोग की अवस्था को ताम्रपाषाणिक संस्कृति कहा जाता है। दोस्तों इसमें हम देखेंगे कि प्रमुख ताम्रपाषाणिक बस्तियों का विस्तार कहाँ पर था या उनकी विशेषताएं कौन-कौन सी थीं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम दक्षिण पूर्वी राजस्थान के बारे में जानेंगे। दोस्तों दक्षिण पूर्वी राजस्थान जो है ये बनास घाटी में स्थित होने के कारण इसको बनास संस्कृति कहा जाता है।
और दक्षिण पूर्वी राजस्थान के प्रमुख पुरास्थलों में आहाड़ था, इसका प्राचीन नाम तांबवती था, ये प्रश्न बार बार पूछा गया है। आहाड़, बागोर, बालाथल, ओजियाना और गिलुंद। तो दोस्तों बालाथल और ओजियाना से चार दीवारी युक्त घर के साक्ष्य मिले हैं और गिलुंद से चार दीवारी युक्त घर का साक्ष्य, मिट्टी की इमारत का साक्ष्य, कहीं कहीं पक्की ईंटों का प्रयोग और तांबे के टुकड़े प्राप्त हुए हैं और ये दक्षिण पूर्वी राजस्थान की ताम्रपाषाणिक संस्कृति के स्थल हैं। इसके बाद जब हम पश्चिमी मध्य प्रदेश पर आते हैं तो यहाँ मालवा, कायथा, एरण और नौदा टोली स्थल हैं। मालवा से दोस्तों चरखे और तकलियों के साक्ष्य मिले हैं, याद कर लीजिएगा। कायथा से बस यहाँ की बस्तियाँ किलाबंद हैं और तांबे के 28 कंगनों के साक्ष्य मिले हैं। एरण यहाँ किले बंद बस्तियों के साक्ष्य मिले हैं और नौदा टोली दोस्तों ये खरगोन जिले में स्थित है और इसका उत्खनन एच डी सांकलिया द्वारा करवाया गया था। चौकोर और वृत्ताकार घरों के साक्ष्य नौदा टोली जो कि पश्चिमी मध्य प्रदेश में स्थित ताम्रपाषाणिक स्थल है वहां से मिले हैं। आगे जब हम देखेंगे दोस्तों, देखिए पश्चिमी महाराष्ट्र में जो ताम्रपाषाणिक स्थल हैं उसमें अहमदनगर जिला और इन अहमदनगर और पुणे जिला। दोस्तों अहमदनगर और पुणे में दोनों जिलों के सभी ताम्रपाषाणिक स्थल जौरवे संस्कृति के अंतर्गत आते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि अहमदनगर में जोरवे, नेवासा और दैमाबाद हैं। दोस्तों जोरवे जो है नेवासा से पटसन के साक्ष्य मिले हैं और दैमाबाद में जो अब तक के ज्ञात 200 जोरवे स्थलों में सबसे बड़ा दैमाबाद है, जो कि पश्चिमी घाट का ताम्रपाषाणिक स्थल है, पश्चिमी महाराष्ट्र का। पुणे जिला में जो स्थल हैं दोस्तों वो प्रकाश, नासिक, इनाम गांव, चंदोली और सोनगांव हैं। इनाम गांव से पांच कमरों वाला मकान, किलेबंद खाई से घिरी हुई बस्ती और मातृ देवी की प्रतिमा मिली है। इसके अलावा पूर्वी भारत में जो प्रमुख स्थल हैं इसमें दोस्तों चिरांद, पांडुराज डीबी और महिषदल हैं। अन्य स्थलों में बिहार में सेनुवार, सोनपुर, ताराडीह और पूर्वी उत्तर प्रदेश में खैराडीह और नरहन संस्कृति जो हैं ये ताम्रपाषाणिक संस्कृति के उदाहरण हैं। इसके बाद आइए देखते हैं दोस्तों सैंधव सभ्यता और संस्कृति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। दोस्तों इस सभ्यता के लिए जो सैंधव सभ्यता या संस्कृति है इसके लिए सामान्य रूप से तीन जो नाम है उनका प्रयोग किया जाता है। एक तो सिंधु सभ्यता, दूसरा सिंधु घाटी सभ्यता या फिर तीसरा हड़प्पा सभ्यता। तो ये तीनों नाम सैंधव सभ्यता के लिए ही प्रयोग किए जाते थे। दोस्तों सैंधव सभ्यता से संबंधित कुछ विद्वानों के कथन हैं। पिगट पिगट का कथन है कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानियां थीं। जॉन मार्शल का कहना है कि सबसे पहले जॉन मार्शल ने इस सभ्यता को इंडस वैली सिविलाइजेशन या इंडस सिविलाइजेशन का नाम दिया था। और इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि इसकी सर्वाधिक मान्य तिथि 2300 ईसा पूर्व से दोस्तों 1700 ईसा पूर्व है और रेडियो कार्बन यानी कार्बन 14 के द्वारा इस पद्धति का निर्धारण किया गया है। और दोस्तों 2300 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व इस सभ्यता के विकास के पराकाष्ठा या उन्नति का चरम समय था। दोस्तों सैंधव सभ्यता मेसोपोटामिया और मिस्र के सभ्यताओं के समकालीन थी, ये भी आपको जानना बहुत जरूरी है। अब आइए देखते हैं सैंधव सभ्यता के विस्तार क्षेत्र के बारे में। तो दोस्तों सैंधव सभ्यता का विस्तार क्षेत्र भारतीय उपमहाद्वीप था, जिसमें पाकिस्तान में बलूचिस्तान, पंजाब और सिंध प्रांतों में और भारत के पंजाब, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर और पश्चिमी महाराष्ट्र में दोस्तों सैंधव सभ्यता का विस्तार क्षेत्र पाया जाता है। सैंधव सभ्यता का विस्तार और आकार, तो सैंधव सभ्यता का क्षेत्र अगर जो आपसे पूछा जाए तो ये त्रिभुजाकार था और इसके पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिणी जो क्षेत्र हैं उनको देखा जाए तो सिंधु सभ्यता का उत्तरी जो स्थल है वो मांडा है, पूर्वी स्थल आलमगीरपुर मेरठ में स्थित है हिंडन नदी के तट पर, और सुदूर क्षेत्र दैमाबाद है और पश्चिमी क्षेत्र सुतकांगेडोर है। तो ये याद कर लीजिएगा आप लोग। इसके अलावा दोस्तों देखिए हड़प्पा जो है, हड़प्पा पहले हम देख लेंगे हड़प्पा कालीन या सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित महत्वपूर्ण स्थल और उनके उत्खननकर्ता। देखिए हड़प्पा हड़प्पा की खोज दोस्तों या उत्खनन दयाराम साहनी के द्वारा, मोहनजोदड़ो राखाल दास बनर्जी, चन्हुदड़ो एनजी मजूमदार और लोथल का उत्खनन एस आर राव के द्वारा, कालीबंगा अमलानंद घोष, बनावली आर एस बिष्ट, धौलाबीरा की खोज जेपी जोशी, रोपड़ का उत्खनन बीबी लाल और सुत कांगेडोर का उत्खनन आर एल स्टाइन के द्वारा कराया गया था। अब आइए देखते हैं दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित महत्वपूर्ण स्थल, वहां से प्राप्त चिन्ह और विशेषताएं। तो देखिए सबसे पहले हम हड़प्पा के बारे में जानेंगे। दोस्तों हड़प्पा से जो साक्ष्य मिले हैं उनमें शंख का बना बैल, उर्वरता की देवी का चित्र, ईंटों के वृत्ताकार चबूतरे, समाधि आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान, गेहूं और जौ के दानों के अवशेष, पीतल का बना इक्का, बर्तन पर बने मछुआरे का चित्र और दो टीलों के साक्ष्य, जिसमें पूर्वी टीला नगर टीला और पश्चिमी टीला दुर्ग टीला होता था। और हड़प्पा की स्थिति दोस्तों वर्तमान में मांटगोमरी जिला, वर्तमान शाहीवाल पाकिस्तान, रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है। और आप जानते हैं हड़प्पा का उत्खनन दयाराम साहनी के द्वारा कराया गया था। तो ये हड़प्पा से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आपके परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी हैं। अब आइए देख लेते हैं दोस्तों मोहनजोदड़ो से संबंधित जो तथ्य हैं। तो मोहनजोदड़ो जो है ये सिंधी भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ क्या होता है? मुर्दों का टीला या मृतकों का टीला। अब यहाँ से देखिए क्या-क्या साक्ष्य मिले हैं मोहनजोदड़ो से। देखिए, पहला तो बृहद स्नानागार, और बृहद स्नानागार मोहनजोदड़ो से प्राप्त सर्वाधिक उल्लेखनीय स्मारक रहा। तत्कालीन विश्व का आश्चर्यजनक निर्माण रहा, जॉन मार्शल के द्वारा ये कहा गया था। दोस्तों मोहनजोदड़ो से अभिलेख युक्त सर्वाधिक मोहरें मिली हैं, विशाल अन्नागार मिला है और नृत्य करती हुई नारी की कांस्य मूर्ति मिली है, पुजारी यानी योगी की प्रतिमा और मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ शिव की मूर्ति मिली है। सीपी पर बनी हुई पटरी, घोड़े के दांत, गीली मिट्टी पर कपड़ा, सूती कपड़ा और हाथी का कपाल खंड जो है ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। और मोहनजोदड़ो इसकी स्थिति वर्तमान में लरकाना जिला सिंध प्रांत में पाकिस्तान के सिंधु नदी के दाएं तट पर स्थित है। इसके अलावा अगर जो हम चन्हुदड़ो की बात करें, चन्हुदड़ो भी सिंधुकालीन सभ्यता स्थल है। यहाँ से मनका बनाने का कारखाना और भट्टी के साक्ष्य, अलंकृत हाथी, खिलौना, लिपस्टिक, वक्राकार ईंटें और बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते का पद चिन्ह मिला है। कालीबंगा बहुत ही महत्वपूर्ण हड़प्पाकालीन स्थल है। दोस्तों कालीबंगा से जो ईंटें हैं, कच्ची ईंटें और पक्की ईंटों के साक्ष्य मिले हैं। कच्ची ईंटें भवन निर्माण में प्रयुक्त होती थीं और पक्की ईंटें नालियां, कुएं और स्नानागार के निर्माण में प्रयुक्त होती थीं। कालीबंगा से जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो ये है कि यहाँ से जूते हुए खेतों के साक्ष्य मिले हैं। कालीबंगा राजस्थान में है, वर्तमान राजस्थान में दोस्तों। और यहाँ से जो प्रश्न बार बार पूछा जाता है, जूते हुए खेतों के साक्ष्य, भूकंप के साक्ष्य, एक चबूतरे पर अग्निकुंड, कुआं और पक्की ईंटों से बना एक आयताकार गर्त, दूसरे चबूतरे पर सात अग्निकुंड या वेदिकाएं एक ही पंक्ति में बनी हुई। इसके अलावा शेल खड़ी और मिट्टी की मोहरें और मृदभांड के टुकड़े जो हैं ये कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं और इसकी वर्तमान स्थिति हनुमानगढ़ राजस्थान में कालीबंगा है।
लोथल, तो दोस्तों लोथल जो हमारा स्थल है, देखिए लोथल की विशेषताएं ये थीं कि लोथल जो है पश्चिम एशिया से व्यापार के लिए प्रमुख बंदरगाह था और इसे सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह शहर भी कहा जाता था। दोस्तों यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि यहाँ पर जहाज़ों की गोदी या डॉकयार्ड गोदीवाड़ा के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ से फारस की मुद्रा, पके रंग में रंगे हुए पात्र, धान, चावल और बाजरा, फारस की मुहर, घोड़े की लघु मृण मूर्ति और तीन युगल समाधियाँ लोथल से मिली हैं। और दोस्तों लोथल की वर्तमान स्थिति क्या है? ये अहमदाबाद जिला गुजरात में स्थित है। भोगवा नदी के तट पर लोथल जो है स्थित है और वर्तमान में लोथल को जो है विरासत स्थल के रूप में विकसित किया जा रहा है। अगला है दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता स्थल धौलावीरा। धौलावीरा आयताकार नगर और ये नगर तीन भागों में विभक्त था, किला, मध्य नगर और निचला नगर। तो ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल तीन भागों में विभाजित था? तो ये धौलावीरा। धौलावीरा किला, मध्य नगर और निचले नगर में विभाजित था। दोस्तों धौलावीरा से विशाल जलाशय, उन्नत जल प्रबंधन और हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला एक शिलालेख मिला है और धौलावीरा वर्तमान में कच्छ कारण गुजरात में स्थित है। आइए देखते हैं दोस्तों सुरकोटदा के बारे में। तो सुरकोटदा की विशेषता ये थी कि यहाँ पर नगर दो दुर्गीकृत भागों में विभाजित था, एक गढ़ी क्षेत्र, दूसरा आवास क्षेत्र। और यहाँ से कब्रिस्तान से कलश शवाधान और घोड़े की हड्डियाँ सुरकोटदा से मिले हैं और ये कच्छ गुजरात में स्थित है। रोपड़, दोस्तों रोपड़ जो है इसका आधुनिक नाम रूपनगर है और यहाँ से सेलखड़ी की मोहर, चर्ट के बटखरे, तांबे के बाड़ाग्र और कुल्हाड़ी, मृदभांड, छुरा, मनुष्य के साथ पालतू कुत्ते के दफनाए जाने के साक्ष्य मिले हैं। और रोपड़ वर्तमान में पंजाब भारत में सतलज नदी के बाएं तट पर स्थित है। आइए देखते हैं दोस्तों दायमाबाद के बारे में। तो दायमाबाद आप जानते हैं महाराष्ट्र में स्थित है, अहमदनगर जिला में, और ये सिंधु सभ्यता का सबसे दक्षिणी स्थल है। यहाँ से रथ चलाते हुए मनुष्य के साक्ष्य, सांड और गैड़े की आकृतियाँ, सैंधव लिपि की एक मोहर और मृदभांड, तस्तरी और प्याले मिले हैं। दोस्तों ये दैमाबाद जो सैंधव स्थल है, सैंधव सभ्यता का स्थल, ये अहमदनगर महाराष्ट्र में प्रवरा नदी के बाएं तट पर स्थित है। बनावली, तो दोस्तों बनावली के बारे में जान लेते हैं। बनावली जो है ये सैंधव संस्कृति के तीन स्तर बनावली से प्राप्त होते हैं, प्राक संधव, विकसित संधव और उत्तर संधव। दोस्तों नगर को तारांकित भागों में विभाजित करते हुए सड़कें थीं और यहाँ से लाजवर्द और कार्नेलियन के मनके मिले हैं। हल की आकृति के खिलौने, तांबे का बाड़ाग्र, मोहरे और बटखरे मिले हैं।
और बनावली फतेहाबाद जिला हरियाणा में स्थित है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो हड़प्पा सभ्यता से संबंधित हैं, जो आपसे पूछे जा सकते हैं। दोस्तों देखिए बालाकोट, बालाकोट से क्या मिला है महत्वपूर्ण साक्ष्य? सीप से बनी हुई चूड़ियों के टुकड़े, मांडा जम्मू कश्मीर से कान से निर्मित पेंचदार पिन, नौसारों से स्त्रियों के मांग में सिंदूर के प्रमाण, रंगपुर से धान की भूसी, लोथल से वृत्ताकार चक्की के दो पाट, कालीबंगा से तांबे की मूर्ति, हड़प्पा में दोस्तों एक स्त्री के गर्भ से निकलते पौधे की आकृति, हुलास से सैंधव लिपि युक्त एक ठप्पा और सुत कांगेडोर से मिट्टी की चूड़ियों के अवशेष और मोहनजोदड़ो से संयुक्त पशु मूर्ति, शरीर और मस्तक जिसमें शरीर भेड़ का और मस्तक सूंडदार हाथी का है, इसके साक्ष्य मिले हैं। परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ अन्य प्रश्नों को देखते हैं। दोस्तों कपास की खेती का सर्वप्रथम सैंधव निवासियों ने प्रारंभ किया था। सैंधव सभ्यता में क्रय विक्रय वस्तु विनिमय द्वारा किया जाता था क्योंकि सिक्कों का प्रचलन नहीं था। सैंधव सभ्यता के जो बाट होते थे घनाकार होते थे और मेलुहा की पहचान दोस्तों ये सिंध क्षेत्र से की गई है। धातु मूर्तियां लुप्त मोम या मधुच्छिष्ट विधि से बनाई जाती थीं। सर्वाधिक मिट्टी की मूर्तियां दोस्तों ये पशु पक्षियों की प्राप्त हुई हैं और सर्वाधिक मुहरें जो हैं ये सेल खड़ी की बनी हुई हैं। और इसके अलावा दोस्तों सिंधु सभ्यता की मोहरों पर सर्वाधिक अंकन एक श्रृंगी बैल का और उसके बाद कुबड़ वाले बैल का है और इस काल में प्रमुख खेल जो है वो पासा होता था। आ, आगे देखते हैं दोस्तों, देखिए यहाँ पर मोहनजोदड़ो से प्राप्त कुछ महत्वपूर्ण जो है योगी और पशुपति शिव की मोहर। और पूछा जाता है कि मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो योगी या पशुपति शिव की मोहर है उसमें कितने जानवरों के या पशुओं के प्रमाण मिले हैं। तो दोस्तों यहाँ से दोस्तों पांच प्रकार के छह पशुओं के प्रमाण मिले हैं। तो ये पांच प्रकार के कौन पशु हैं? योगी या पशुपति शिव के बाएं ओर गैंडा और भैंसा है, नीचे दो हिरन हैं और दाएं ओर बाघ और हाथी हैं। तो गैंडा, भैंसा, हिरन, बाघ और हाथी ये पांच प्रकार के छह पशुओं के प्रमाण योगी और पशुपति शिव की मुहर से मिले हैं और ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त है। दोस्तों सैंधव सभ्यता के कुछ विशिष्ट तथ्यों को देख लेते हैं जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं। देखिए दोस्तों लोहे का ज्ञान का अभाव, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को लोहे का ज्ञान नहीं था, यानी लोहे का ज्ञान का अभाव था।
इसके अलावा सैंधव सभ्यता कालीन लोगों को स्वर्ण यानी सोना, चांदी, तांबा और कांसे की जानकारी थी। हाथ से चालित चाकों का प्रयोग किया जाता था। मूर्ति पूजा का प्रचलन था और शेर के अवशेष का अभाव था यहाँ पर, और घोड़े के अवशेष प्राप्त हैं लेकिन घोड़े के चित्र का अभाव भी सिंधु घाटी सभ्यता के प्राप्त मोहरों और चित्रों से मिलता है। तो ये थे सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ महत्वपूर्ण परीक्षोपयोगी और विशिष्ट तथ्य। और दोस्तों मुझे आशा है कि इस जो वीडियो से या जो हमने श्रृंखला प्रारंभ की है इससे आप कम समय में सटीक प्रश्न या सटीक जो तथ्य सामग्री को आप बहुत कम समय में तैयार कर पाएंगे, जो आपके परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।